दोस्तों नमस्कार, TV1india के खास बुलेटिन KhabarDinBhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर बोलते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने देशवासियों से भावनात्मक अपील की। उन्होंने कहा कि किसी भी हालत में कोरोना गांव तक नहीं पहुंचना चाहिए। दरअसल कोरोना का सबसे अधिक असर शहरों में देखने को मिल रहा है, जबकि गांव में आज भी संक्रमण बेहद कम है। इस पर पीएम ने टीकाकरण अभियान में तेजी लाने का आह्वान करते हुए कहा कि कोरोना संक्रमण को गांव तक किसी भी हालत में नहीं पहुंचने देना है। इस अवसर पर पीएम ने स्वामित्व योजना और 4 लाख से अधिक संपत्ति धारकों को ई संपत्ति कार्डों के वितरण का भी शुभारंभ किया। भारत में कोरोना का कोहराम मचा है। ऑक्सीजन और दवाओं की कमी से लोग जान गंवा रहे हैं। इस पर पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने चिंता जताई है। इमरान ने ट्वीट कर लिखा है कि मैं भारत के लोगों के साथ अपनी संवेदना व्यक्त करना चाहता हूं, क्योंकि वे कोरोना की खतरनाक लहर से लड़ रहे हैं। इस महामारी से पीड़ित हमारे पड़ोसी और दुनिया भर के लोगों के लिए हम प्रार्थना करते हैं कि वे जल्द ही स्वस्थ हों। हमें मानवता के साथ मिलकर इस वैश्विक चुनौती से लड़ना है। बता दें कि पाकिस्तान में भारत की अपेक्षा कोरोना काफी नियंत्रण में है। वहीं चीन ने भी भारत में कोरोना के दूसरे लहर से निपटने के लिए मदद करने की पेशकश की है। कोरोना के बढ़ते मामलों पर दिल्ली हाईकोर्ट ने चिंता जाहिर करते हुए इसे एक तरह की सुनामी बताया है। वहीं मई महीने में संभावित पीक को लेकर भी न्यायालय ने चिंता जाहिर की है। दिल्ली हाईकोर्ट आज 6 स्थानीय अस्पतालों द्वारा ऑक्सीजन की कमी को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई कर रहा था। उच्च न्यायालय ने इस मामले पर केंद्र सरकार से पूरी तैयारी का ब्यौरा मांगा है। भारत में कोरोना की दूसरी लहर घातक हो गई है। कोरोना का जिस तरह विस्फोट हो रहा है उसने पिछले सारे रिकॉर्ड्स ध्वस्त कर दिए हैं। देश में पहली बार कोरोना के 1 लाख से ज्यादा नए केस सामने आए हैं। अब तक पिछले 24 घंटों में 478 लोगों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि कोरोना के 82% मामले देश के 8 राज्यों से आए हैं। वहीं कोरोना इन्फेक्शन के मामले में भी भारत दुनिया में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। योग गुरु स्वामी रामदेव ने एक बार फिर कोरोना से निपटने के लिए विशेष काढ़ा अपनाने की सलाह दी है। स्वामी रामदेव ने खास काढ़े की पूरी रेसिपी भी बताई जिससे लोग अपनी इम्यूनिटी बढ़ा सकें। उन्होंने कोरोना की वजह से घटे वजन को बढ़ाने के भी उपाय बताए हैं। बाबा रामदेव ने लोगों से अपनी दिनचर्या में सूर्य नमस्कार और योग के अन्य आसनों को भी शामिल करने की सलाह दी है। इससे पहले बाबा रामदेव ने कोरोना लॉन्च किया था, लेकिन उसे आरोग्य विभाग ने खारिज कर दिया था।
जस्टिस एन वी रमना ने आज भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ले ली। कल chief justice S A Bobde के कार्यकाल का अंतिम दिन था। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज जस्टिस रमना को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे। सीजेआई के रूप में जस्टिस रमना का कार्यकाल 26 अगस्त 2022 तक चलेगा। 17 फरवरी 2014 को सुप्रीम कोर्ट में अपनी पदोन्नति से पहले जस्टिस रमना दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। उन्होंने आंध्र प्रदेश के अतिरिक्त महाधिवक्ता के रूप में भी कार्य किया है। राजस्थान के डोंगरपुर जिले की एक पुलिस कांस्टेबल को छुट्टी नहीं मिलने के कारण थाने में ही हल्दी की रस्म पूरी करानी पड़ी। महिला कांस्टेबल का नाम आशा रोत है और 30 अप्रैल को उसकी शादी है। हालांकि घर जाने की छुट्टी नहीं मिलने से वह काफी दुखी थी, जिसके बाद रस्म छूट न जाए इसके लिए थाने के पुलिस कर्मचारी घर वाले बन गए। हल्दी लगाई गई और सीनियर अधिकारियों ने आशीर्वाद दिया। सहकर्मियों ने जिस तरह इस कांस्टेबल के प्रति अपनेपन का परिचय दिया वह अनूठी मिसाल बन गई है। उत्तराखंड में चमोली जिले के जोशीमठ ग्लेशियर के टूटने से सैकड़ों लोग फंस गए हैं। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने आज वीडियो शेयर कर ग्लेशियर के टूटने के बाद सेना के राहत और बचाव कार्यों की जानकारी दी। सेना ने अब तक 430 लोगों को बचा लिया है, जबकि 400 से अधिक लोगों के फंसे होने की आशंका है। वहीं 8 लोगों की मौत की खबर है। हादसा भारत चीन सीमा के पास स्थित नीति घाटी के सुमना क्षेत्र में हुआ है, जहां आईटीबीपी की बटालियन पोस्ट है। लोगों को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन तेज हो गया है। कांग्रेस पार्टी ने आज अपना आईएनसी टीवी चैनल लॉन्च कर दिया। कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल, पवन बंसल, अजय माकन और रोहन गुप्ता ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आईएनसी टीवी की लॉन्चिंग की। इस दौरान पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी और राहुल गांधी के पंचायती राज से जुड़े भाषणों का प्रसारण किया गया। जाहिर है, आज राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर पीएम मोदी ने भाषण दिया था। कांग्रेस ने राजीव गांधी का भाषण दिखाकर पीएम के इस नहले पर दहला मारने की कोशिश की है। केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। इससे अनिल देशमुख की मुश्किलें और बढ़ गई हैं। दरअसल कुछ दिन पहले ही बॉम्बे हाईकोर्ट ने सीबीआई को मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह द्वारा अनिल देशमुख के खिलाफ लगाए गए 100 करोड़ की वसूली कराने के आरोपों के संबंध में जांच का आदेश दिया था और 15 दिनों के भीतर प्रारंभिक जांच रिपोर्ट पेश करने को कहा था। फिलहाल सीबीआई की एफआईआर के बाद एक बार फिर महाराष्ट्र की राजनीति गरमाने के आसार बढ़ गए हैं।
नवी मुंबई में आज माथाड़ी कामगारों के हड़ताल का आंशिक असर देखने को मिला। फल और सब्जी मंडियों में जहां कामकाज चलता रहा, वहीं आलू, प्याज, अनाज और मसाला मार्केट पूरी तरह से बंद रहा। माथाड़ी कामगारों की यह हड़ताल लोकल ट्रेन और बसों में फ्रंट लाइन वर्कर की तरह यात्रा करने से रोकने के खिलाफ चल रही है। माथाड़ी नेता नरेंद्र पाटिल ने कहा कि वीकेंड लॉकडाउन में अति आवश्यक सामानों की डिलीवरी प्रभावित न हो, इसलिए माथाड़ी कामगारों ने जनहित में सपोर्ट किया है, लेकिन हमारी मांग कायम है। आज की बुलेटिन KhabarDinBhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन मुंबई महाराष्ट्र में देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1india। नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।